देखिए कितना सॉफ्ट मेल्ट इन माउथ हलवा बनकर तैयार हुआ है। परफेक्ट लुक, परफेक्ट टेक्सचर और परफेक्ट ट्रांसपेरेंसी के साथ आज हम ये बॉम्बे हलवा बनाएंगे, जिसे कराची हलवा भी कहते हैं। ये हलवा बनाना बहुत ही आसान है यदि परफेक्ट मेज़रमेंट्स और टिप्स का ध्यान रखा जाए। और इसकी खास बात ये भी है कि इसे लंबे समय तक स्टोर भी किया जा सकता है। इसे बनाना भी इतना मज़ेदार है कि इसे बनाते समय भी आप इसे इंजॉय करेंगे और खाने के बाद आपकी फैमिली इसे ज़रूर इंजॉय करेगी। तो फ्रेंड्स, यदि आपको भी ये बॉम्बे हलवा की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो चलिए ये बहुत ही टेस्टी बॉम्बे हलवा बनाना शुरू करते हैं। बॉम्बे हलवा या कराची हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हम एक घोल तैयार करेंगे। तो इसके लिए लेंगे एक मिक्सिंग बोल और इसके अंदर डालेंगे कॉर्न फ्लावर। तो नॉर्मली जब हम मंचूरियन वगैरह बनाते हैं और उसमें ग्रेवी को थिक करना होता है तब उसका इस्तेमाल किया जाता है। तो उसे कॉर्न फ्लावर का हमें इस्तेमाल करना है, यानी जो मक्के का आटा आता है पीला वाला, उसका इस्तेमाल हमें नहीं करना है। तो इस तरह से ये कॉर्न फ्लावर आता है और ये हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन होता है। तो ये एक मेजरिंग कप को माप कर मैंने एक कप ले लिया है कॉर्न फ्लावर। आप चाहें तो मेज़रमेंट किसी भी कटोरी या गिलास का सेट कर सकते हैं। अब इसी कप को माप कर हम इसमें पानी डालेंगे। तो हमें इसमें टोटल दो कप पानी डालना है। तो ये मैंने एक कप पानी ले लिया है। पहले इसमें आधा पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना पड़े और बहुत ही इजीली ये मिक्स हो जाए। कॉर्नफ्लोर बहुत ही इजीली किसी भी ग्रोसरी स्टोर में आपको मिल जाएगा और इसी से ही ये कराची हलवा है वो ज़्यादा अच्छा बनता है। चाहें तो फिर आप कस्टर्ड पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसका टेक्सचर थोड़ा सा डिफरेंट होगा क्योंकि उसमें कॉर्नफ्लावर की मात्रा तो आती है लेकिन थोड़ी कम आती है। तो दूसरा कप पानी का भी मैंने डाल लिया है और एक पतला घोल बनाकर हमने तैयार कर लिया है। तो चलिए अब हम एक मोल्ड सेट कर लेंगे जिसमें हमें हलवा को सेट करना है। तो किसी भी तरह की थाली को चाहे तो आप ग्रीस करके ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि उसमें बटर पेपर ही लगाएं। बटर पेपर को घी से ग्रीस करने के बाद अब हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स और ये मगज के बीज डालेंगे। तो इस तरह स्प्रिंकल कर देते हैं। इसी तरह से पिस्ता और कुछ कटी हुई बादाम भी मैं फैला देती हूँ। तो ये हलवे में अच्छे से सेट हो जाएंगे तो हलवा देखने में बहुत अच्छा लगेगा।
सारी तैयारी हमारी हो गई है। तो अब हम लेंगे कढ़ाई और जिस मेजरिंग कप को माप कर मैंने कॉर्नफ्लावर लिया था उसी मेजरिंग कप को माप कर हम लेंगे चीनी। तो ये हलवा थोड़ा मीठा ज़्यादा ही होता है, इसलिए दो कप चीनी का इस्तेमाल किया जाएगा और दो कप चीनी के लिए एक कप पानी का इस्तेमाल करके चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देते हैं। तो चीनी मेल्ट होगी तो इस समय चार से पाँच मिनट का समय लग जाएगा, लेकिन हमें चीनी में कोई भी तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस अच्छे से मेल्ट कर लेना है। और जैसा कि मैंने बताया ये हलवा थोड़ा सा मीठा ज़्यादा होता है, लेकिन यदि आप कम मीठा पसंद करते हैं तो चीनी की मात्रा कम ले सकते हैं। अब देखिए चीनी काफ़ी अच्छे से घुल चुकी है, कोई भी चीनी का क्रिस्टल इसमें नहीं बचा है। चीनी अच्छे से घुली हुई ज़रूर होनी चाहिए। तो अब हम गैस का फ्लेम एक बार ऑफ़ कर देते हैं ताकि जब हम ये बैटर इसमें डालें तो इसमें कोई भी लम्स ना पड़े। जब कॉर्नफ्लावर को पानी के अंदर घोल लेते हैं तो ये धीरे धीरे नीचे पैंदे में बैठ जाता है। तो एक बार किसी भी चम्मच या विस्कर से इसे अच्छे से मिक्स करें और फिर कढ़ाई में डालें और इसे लगातार चलाते रहें। तो इसे मैंने सारा डाल लिया है कढ़ाई में और देखिए मैं लगातार इसे चलाते जा रही हूँ। और अब मैं गैस का फ्लेम ऑन कर दूँगी और गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है। लो फ्लेम पर ही हम इसे धीरे धीरे पकाएँगे। तो थोड़ी देर में आप देखेंगे कि जो कॉर्नफ्लावर हमने डाला था उसकी वजह से ये घोल है वो गाढ़ा होने लगेगा और धीरे धीरे ट्रांसपेरेंट दिखाई देने लगेगा। तो इस प्रोसेस में ज़्यादा समय नहीं लगता है, चार से पाँच मिनट में ये इस तरह का आपको दिखाई देने लगेगा। तो मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड करके पूरी क्लिप दिखा रही हूँ ताकि आप ये जादू देख सकें कि कैसे हमने एक पतला सा घोल तैयार किया था और धीरे धीरे वो घोल इस तरह एक Transparent बैटर में कन्वर्ट हो गया। और ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है और बिल्कुल भी इसमें लम्ब्स नहीं है। तो इस टिप का ज़रूर ख्याल रखें कि जब कॉर्नफ्लावर का घोल डालें तो गैस का फ्लेम लो ही रखें। अब बारी आती है इसमें घी डालने की। तो मेजरिंग कप को माप कर मैंने आधा कप घी लिया है, यानी जितना आप कॉर्नफ्लावर ले रहे हैं उसका आधा हमें घी लेना है। अब घी हमें एक साथ ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके हमें इसमें घी डालते जाएँगे और इसे मिक्स करते जाएँगे। तो घी की वजह से ये जो हलवा होगा वो और भी शाइनी बनेगा, परफेक्ट टेक्सचर इसका आएगा और जो कॉर्नफ्लावर हमने डाला है वो भी इसमें पकेगा। तो इसी घी की वजह से ही वो कॉर्नफ्लावर धीरे धीरे इसमें पकता जाएगा और ट्रांसपेरेंट होता जाएगा। तो इस तरह चार हिस्सों में डिवाइड करते हुए मैंने इसमें घी डाल दिया है। तो ये लास्ट का दो चम्मच घी और बच गया है, ये भी मैं डाल लेती हूँ। तो मेज़रमेंट को देखें तो हमने कॉर्नफ्लावर का आधा कप घी लिया है, तो ये एकदम परफेक्ट जाता है। इससे ज़्यादा घी का आप इस्तेमाल ना करें। जब हलवा अच्छी तरह से घी को अब्जॉर्ब कर लेगा तो आप देख सकते हैं कि शुरुआत में जब हम घी डाल रहे थे तो ये अपने अंदर अब्जॉर्ब करता जा रहा था घी को, लेकिन अब जब एकदम परफेक्ट घी इसके अंदर डल चुका है तो जो घी है वो आपको कॉर्नर्स पर दिखाई देने लगेगा, यानी अब ये और ज़्यादा घी नहीं पिएगा। और देखिए कैसे एक जेली के फॉर्म में ये कन्वर्ट हो गया है।
इस स्टेज पर अब हम इसमें डालेंगे Lemon Juice. तो एक छोटा चम्मच हमें इसमें नींबू का जूस डालना है। चाहे तो जो नींबू के फूल आते हैं यानी सिट्रिक एसिड, उसको पानी में घोल कर रख दें और उसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। नींबू इजीली हर घर में मिल जाता है तो हम नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं। और बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, नींबू के जूस का इसमें कोई भी टेस्ट में फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। नींबू का जूस इसलिए डाला जाता है क्योंकि हमने इसमें चाशनी यानी चीनी डाली थी तो धीरे धीरे वो पकती जाती है और गाढ़ी होती जाती है। तो यदि इसमें हम नींबू का जूस नहीं डालेंगे तो ये जो मिश्रण आप देख रहे हैं वो सॉफ्ट नहीं रहेगा, हार्ड हो जाएगा। इसलिए हमें इसमें नींबू का जूस ज़रूर डालना है। अब यहाँ पर मैंने थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर दिया है। आप कोई भी अपने मनपसंद का फूड कलर इसमें डाल सकते हैं। इससे जो हलवा होता है वो देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। और अब देखिए, इसको देखने के लिए कि ये कितना पका है और किस स्टेज तक हमें इसे पकाना है, तो इस तरह इस मिश्रण को आप ऊपर करके देखें तो Spatula से जब ये बैटर गिर रहा है तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा ट्रांसपेरेंट हो गया है। तो इतनी देर तक हमें इसे ज़रूर पकाना है। तो तकरीबन इसे पकाने में 20 से 25 मिनट का समय आपको लग जाएगा। तो अब लास्ट में हम फ्लेवर के लिए इसमें Kewara Water डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो कुछ ड्रॉप्स ही डालनी है, ज़्यादा नहीं डालना है। और साथ ही मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर भी इसमें डाल रही हूँ। लेकिन यदि आपके पास Kewara Water नहीं है तो फिर आप इसमें सिर्फ इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। और दोनों चीज़ों को एक बार फिर हलवे में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। और ये देखिए, अभी भी मैं इसे चलाते जा रही हूँ ताकि जब हलवा हम सेट करें तो ये फटाफट से सेट हो जाए, ज़्यादा समय नहीं ले। और देखिए कितना शाइनी और ट्रांसपेरेंट है, एकदम परफेक्ट है ये। तो अब जो मोल्ड हमने तैयार किया है उसमें इस हलवे को हम डालकर सेट कर लेंगे। और यदि आप अलग-अलग तरह के डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो छोटे-छोटे मोल्ड भी आप ले सकते हैं, किसी डिज़ाइनदार कटोरी में आप इसे सेट करके रख सकते हैं, तो उससे भी ये जो हलवा है वो थोड़ा अलग दिखेगा और बहुत ही सुंदर लगेगा। इसे हमने अच्छे से सेट कर लिया है। इस हलवा में आप चाहें तो जब बना रहे हों तो कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। मैंने नहीं किए हैं, मैं बस गार्निश के लिए ही ड्राई फ्रूट्स इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इसे हमने अच्छे से सेट कर लिया। एक से दो घंटे या जब तक ये अच्छे से ठंडा ना हो जाए तब तक हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। तो इसे मैंने दो घंटे के लिए रखा था। अब ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। जब अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो बहुत ही इजीली ये डीमोल्ड हो जाएगा। तो मोल्ड चारों तरफ से अच्छा ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो एक प्लेट लेंगे, इसे ऐसे रखेंगे और वापस इस मोल्ड को ऐसे पलट लेंगे। तो बहुत ही इजीली ये निकल जाएगा। और ये देखिए हमारा बॉम्बे हलवा, इसका बटर पेपर अब मैं उतार लेती हूँ।
और ये देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर हलवा बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही सुंदर इसका लुक आया है और परफेक्ट कलर, परफेक्ट ट्रांसपेरेंसी और परफेक्ट टेक्सचर आया है इसका। इसे देखकर इसे काटने का मन तो नहीं कर रहा है, लेकिन अब खाने के लिए काटना तो पड़ेगा ही। तो फ्रेंड्स, लग रहा है ना सुंदर? यदि आपको भी ये हलवा सुंदर लग रहा है, बढ़िया लग रहा है, तो प्लीज़ जल्दी से मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और देखिए इसे हम चाकू से कट कर लेते हैं। तो इसका परफेक्ट टेक्सचर आया है, इसलिए ये आपके हाथों के, चाकू के बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। यदि इस हलवे का परफेक्ट टेक्सचर नहीं होता है तो जब आप इसे काटते हैं या खाते हैं तो हाथों के ही चिपक जाता है। और इस तरह जब हम हलवा बनाते हैं परफेक्ट टिप्स को फॉलो करते हुए, तो हलवा बहुत ही अच्छा बनता है और बढ़िया टेक्सचर इसका आता है। तो वैसे तो इसे चौकोर पीसेस में कट किया जाता है, लेकिन मैं इसे आज ट्रायंगल शेप में कट कर लेती हूँ। और ये देखिए, लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और कितना ज़्यादा ट्रांसपेरेंट है, ये बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। और यदि आप किसी त्यौहार पर भी इसे बनाएंगे ना तो यकीन मानिए ये बहुत ही अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर से इस हलवे को ट्राई करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपका हलवा कैसा बना। और यदि कोई भी इशू है, कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ये देखिए, मैं कट करके दिखाती हूँ, कितना बढ़िया लग रहा है, पूरा ट्रांसपेरेंट है अच्छे से, कितना बाउंसी है। तो ये हलवा ट्राई करना तो ज़रूर बनता है। तो प्लीज़ ये हलवा ट्राई कीजिए और कैसा बना मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि आज का ये वीडियो आया है आपको पसंद तो एक स्माइल के साथ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, हंसाते रहिए।